Hey guys, welcome back to my channel. तो यार आज की इस वीडियो में हम एक चीज़ सीखने वाले हैं कि किस तरह हम आ, किसी एक वेरिएबल की मदद से अपने फंक्शन को कॉल करेंगे और अपने मतलब कि पहले फंक्शन की मदद से दूसरे फंक्शन को रिटर्न करेंगे। ठीक है, तो ये चीज़ आपको सुनने में थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड कॉम्प्लिकेटेड लग रही होगी, बट कई केस में ये आपको काफ़ी यूजफुल साबित होगी। देखो समझाता हूँ कैसे। यहाँ पर पहले एक प्रोग्राम लूँगा, उसके बाद दूसरा प्रोग्राम लूँगा। देखो यहाँ आप किस तरह समझ सकते हो, पहले मैं डी एफ लिखता हूँ फंक्शन के लिए और यहाँ पर एक बनाता हूँ आउटर फंक्शन, आउटर फंक्शन। ठीक है, तो इस आउटर फंक्शन के अंदर हम कुछ भी रख सकते हैं या फिर अगर कुछ नहीं पास करना चाहते तो कुछ नहीं पास करेंगे। ठीक है, ये आपके ऊपर है। यहाँ पर एक फंक्शन रखा आउटर फंक्शन। ठीक, एक फंक्शन के अंदर एक और फंक्शन डिफाइन कर देंगे, इनर फंक्शन। ठीक है, तो मैं आपको पहले स्ट्रक्चर बता रहा हूं ये। तो एक आउटर फंक्शन हो गया, उसके बाद एक इनर फंक्शन हो गया। आपको जो काम इनर फंक्शन में कराना है, इनर फंक्शन आपका मेन फंक्शन होने वाला है, तो जो भी काम कराना है वो आप यहाँ करा लेंगे। लेट्स से मैं यहाँ पर एक प्रिंट स्टेटमेंट लगा लेता हूँ और यहाँ पर लिख देता हूँ इनर स्टेटमेंट। ठीक है, इतना हो गया। अब जो भी काम हमें कराना था वो हमने करा लिया और बैक जाने के बाद में जो हमारा आउटर फंक्शन था उसकी मदद से अपने इनर फंक्शन को कॉल कर लेंगे। कॉल नहीं करेंगे मतलब रिटर्न कर देंगे, रिटर्न इनर फंक्शन। समझ आया? आउटर फंक्शन, आउटर फंक्शन के अंदर इनर फंक्शन, जो काम होना है वो कराया, उसके बाद जो इनर फंक्शन था उससे बाहर आ गए और आउटर फंक्शन की मदद से इनर फंक्शन को कॉल कर दिया। ठीक है, तो इसे किस तरह यूज करेंगे वो बताता हूं। यहां पर कोई भी एक वेरिएबल ले लेंगे, कुछ भी आ, कुछ भी वेरिएबल ले सकते हो, वेरिएबल। ठीक है, तो इस वेरिएबल के अंदर क्या करेंगे, अपना जो आउटर फंक्शन है ना उसे कॉल कर लेंगे, आउटर फंक्शन को कॉल कर लेंगे। अब जैसे ही मैंने आउटर फंक्शन को कॉल करा तो क्या होगा, जो आउटर फंक्शन है वो पूरा रन कर जाएगा, ये पूरा रन करेगा। तो क्या हो रहा है, यहाँ पर भी एक फंक्शन डिफाइन हो रहा है, तो फंक्शन डिफाइन तो हो रहा है, क्या फर्क पड़ता है। ठीक है, तो पहले रिटर्न वाली चीज पर जोड़ देगा कि आखिर रिटर्न क्या करा गया है। यहाँ पर रिटर्न करा गया है inner function, inner function return करा गया है। मतलब यार देखो एक बात समझना, मैंने इनर फंक्शन को रिटर्न करा बट एग्जीक्यूट नहीं करा है। एग्जीक्यूट होता है आपका ऐसे, बट मैंने ऐसे नहीं किया है, सिर्फ ऐसे लिखा है। तो इससे क्या होगा, जो हमारा ये वेरिएबल है ना, ये वेरिएबल, ये वेरिएबल एक फंक्शन में कन्वर्ट हो जाएगा। कौन सा फंक्शन, जो भी यहाँ रिटर्न हो रहा है, जो कि है इनर फंक्शन। ठीक है, अब इस वेरिएबल को यूज करके अब अपने इनर फंक्शन को भी यूज कर सकता हूं मैं, मतलब कि ये कुछ इस तरह है आपका, मैं बताता हूं। देखो ये अब कुछ इस तरह हो गया है इनर फंक्शन, हाँ ये कुछ इस तरह हो गया है, ठीक, इनर फंक्शन, ठीक है। तो ये कुछ इस तरह हो चुका है, समझ आया। अब इनर फंक्शन के जो डेटा है वो सारा वेरिएबल के अंदर चला गया, तो उसकी मदद से ही हम कर सकते हैं जो कुछ हम करना चाहते हैं, ठीक, इतना हो गया। अब वेरिएबल को जैसे हम एग्जीक्यूट करेंगे तो क्या होगा, जो हमारा इनर फंक्शन था ना वो रन हो जाएगा। इनर फंक्शन के अंदर हमारा एक प्रिंट स्टेटमेंट है वो भी साथ में रन हो जाएगा। देखो दिखाता हूँ, जैसे ही हम रन करेंगे तो यहाँ पर एक स्टेटमेंट आएगा इनर फंक्शन और बस बूम बंद हो गया, ठीक है। तो इतना ही होना था, समझ आया, हमारा प्रोग्राम सक्सेसफुली रन कर गया। अब एक और एग्जांपल लेते हैं। आ, अगर आपको किसी का पावर फाइंड करना है, जैसे कि टू का पावर फाइंड करना है, तो टू स्टार स्टार और जो उसकी पावर है वो, ठीक है। अब आपको एक ऐसा प्रोग्राम बनाना है उसमें जो नंबर चाहे वो हो सकते हैं, जो भी पावर चाहे वो हो सकती है, मतलब पावर की वैल्यू और नंबर की वैल्यू हम यूजर से लेंगे। तो उसके लिए ये काम हम Function Returning Function से कर सकते हैं बहुत इजीली। दिखाता हूँ कैसे। ये रहा, थोड़ा सा स्क्रॉल कर लेता हूँ। ये तो यहाँ पर एक प्रोग्राम बनाएंगे जिसके अंदर हम पावर फाइंड करेंगे किसी भी नंबर का किसी भी पावर को, मतलब ऐसा नहीं है हम स्क्वायर फाइंड करेंगे या क्यूब फाइंड करेंगे, वो भी हम चाहेंगे वही फाइंड करेंगे, ठीक है। तो एक फंक्शन डिफाइन करते हैं। सबसे पहले इस फंक्शन के अंदर हम क्या करेंगे, इस फंक्शन को हम जो नाम देना चाहें वो नाम दे सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ नाम देते पावर, क्योंकि स्टार्टिंग में हम पावर मांगेंगे उससे कि आखिर पावर क्या होने वाली है। तो पावर हम क्या रख लेते हैं, एक्स, ठीक है। उसके बाद एक फंक्शन बनाएंगे नंबर, और यहाँ क्या पास कर देंगे एन, ठीक। अब ये जो मेन फंक्शन है हमारा नंबर, इसके अंदर हम क्या करेंगे, अब पावर फाइंड कर लेंगे। पावर किस तरह होगी, जो हमारा नंबर है स्टार स्टार जो हमारी पावर है, मतलब एन की पावर एक्स, और यही चीज हम कर देंगे रिटर्न। हो गई रिटर्न। अब जैसे ही हम अपने मेन फंक्शन से बाहर आएंगे, हमें बस इतना करना है, रिटर्न कर देना है अपने नंबर को, जो कि हमारा फंक्शन इनर फंक्शन है जो कि, ठीक हो गया, ठीक है। अब क्या करेंगे, टू पावर, एक वेरिएबल ले लिया, इसमें क्या करेंगे, वेरिएबल को हम इस वेरिएबल के अंदर अपने पावर फंक्शन को कॉल करेंगे और उस पावर फंक्शन के अंदर उस पावर की वैल्यू को डालेंगे, मतलब x की वैल्यू को डालेंगे। यहाँ क्या करेंगे, पावर, और इस पावर के अंदर वो पावर डालेंगे जिसको हमें फाइंड करना है। फॉर एग्जांपल स्टार्टिंग में हम बता देंगे हमें, हमें पावर थ्री फाइंड करनी है, मतलब क्यूब फाइंड करना है, ठीक। अब बताने की बारी ये है कि किस नंबर का फाइंड करना है, किस नंबर का फाइंड करना है, तो इसके लिए कैसे होगा, देखो यहाँ क्या करेंगे, हम्म, ये रहा। तो यहाँ पर आप ध्यान से देखो, पावर थ्री करने के बाद x की वैल्यू तो आ गई है, बट ये जो वेरिएबल, ये जो वेरिएबल है टू पावर, इस वेरिएबल के अंदर जो हमारा नंबर फंक्शन है वो पास हो गया है। तो अब ये टू पावर ही नंबर फंक्शन की तरह वर्क करेगा, टू पावर, और इसके अंदर हमें एक वेरिएबल, एक आर्ग्यूमेंट डालना पड़ेगा n के लिए। ये आर्ग्यूमेंट क्या होगा, फॉर एग्जांपल हम क्यूब फाइंड करना चाहते हैं टू का, और ये जो भी कुछ रिटर्न करेगा उसे हम कर लेंगे यहाँ पर प्रिंट। अब रन कर लेते हैं। जैसे ही रन करेंगे तो यहाँ पर एट आ गया, सही आया बिल्कुल ठीक। उसी तरह हम इसे कंट्रोल भी कर सकते हैं। अगर हम यहाँ क्या करें, पावर इक्वल टू इनपुट कर लें, और इनपुट करने के बाद में यहाँ लिख दें एंटर पावर, इतना कर दें। और इतना करने के बाद यहाँ थोड़ा स्क्रॉल कर लेता हूँ, यहाँ लिख दें नंबर, इंट में कन्वर्ट कर देते हैं, एंटर नंबर। इसे यहाँ पर पावर को भी इंट में कन्वर्ट कर देते हैं। तो इससे आपको और अच्छे से समझ आ जाएगा हमारा प्रोग्राम किस तरह वर्क कर रहा है। ये रहा। तो यहाँ पर पावर हमने डाल दिया पावर के अंदर, और ये नंबर डल गया टू पावर के अंदर, ठीक। तो इतना हो गया। रन करते हैं एक second. Enter power cube find करना चाहते हैं, एक second, int object not callable, okay. तो यहाँ वेरिएबल का नाम चेंज कर लेते हैं, पावर वेरिएबल कर लेते हैं अंडरस्कोर वी, और यहाँ भी हो गया अंडरस्कोर वी। अब रन करते हैं, हो गया। ये क्यूब फाइंड करना टू एट हो गया। तो समझ आया आपको किस तरह वर्क कर रहा है। इसी तरह आप इसमें वाइल लूप लगा सकते हैं और हम इसी तरह कुछ भी कर सकते हैं। मतलब कि हम स्टार्टिंग में यूजर से पूछ लेंगे कि आपको स्क्वायर फाइंड करना है या क्यूब फाइंड करना है या फोर फाइंड करना है। आप वो कुछ भी फाइंड कर सकता है, कोई भी नंबर डाल सकता है, ठीक है। तो आई होप कि आपको समझ आ गया होगा Function Returning Function किस तरह काम करता है। हम किसी भी फंक्शन को रिटर्न करके किसी वेरिएबल के अंदर डाल सकते हैं और उस वेरिएबल को एज अ फंक्शन ट्रीट कर सकते हैं। यही होता है आपका function returning function.
I hope guys कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ से उसे लाइक कर दो। मेरे चैनल को अभी तक आपने SUBSCRIBE नहीं किया तो उसे प्लीज़ से SUBSCRIBE कर दो और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो। And thanks.